तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे जैसे कभी कोई सेर हम बाई करते हैं तो उसमें लिमिट कैसे लगाते हैं हम बाई सेल दोनों पर बताएंगे अभी वाले वीडियो में हम बाई पर बता देते हैं अगले वीडियो में हम सेल पर बता देंगे इसके लिए हम चलते है कि न मिट अरगे इस पे प्रॉप्र kişी है गरिए जैसे टाइए मोटर गारा है जैसे टाइप में कृली करेंगे हम यहां लिमित लगा देंगे निली मिटते ही है जैसे यहां क्यों क्रुस yolी है इस में करेंगे Amendment प्राइस जो चला है टाटा मोटर्स का उसी पर बाय हो जाएगा लेकिन लीमिट में क्या है अब जैसे ही 425 रुपया चला है इसका हम लीमिट रखेंगे कि 424 रुपया पंचान में पैसा जैसे देखें सेर्फ का जो प्राइस अभी मार्केट ओपन है इसलिए इस समय प्राइस उपर नीचे हो रहा है हम चाहते हैं कि अभी 424 रुपया हो जाए तब लीमिट एकसेट कर रहे हैं कि 420 अब देखें इंट्राडे एमाईएस है अगर खरिद गाज बेचना चाहते है तो अप जो भी सलेक्ट करना चाहते हैं सलेक्ट कर लीजिएगा। क्योंकि हम बता चुके हैं अगले एक वीडियो में कि इंट्राडे और मिएस में क्या जो इंट्राडे ओर एमाईएस और सी एन्ची में क्या फर्ट है लॉंग तर्म वाले कि नहीं 415 पे आए इतना तो नहीं आएगा एक अंदाजा भी अपका होना चाहिए यह नहीं कि 400 पे आजाए तो 420 रुपया हम लगा देते हैं लिमिट लगा देते हैं कि जब यह 420 रुपया के करीब पहुंचेगा तो जो है हमारा जो है यह खरदा जाएगा अब यह देखिए अब आपको हम खरीद के बताते हैं 420 रुपया लगा दिए और लिमिट लगा दिए यहां देखिए swap to buy पे किलिक करते हैं जैसा कि आप देखिए place हो गया अब आपको हम orders में चल के दिखाते हैं order में देख सकते हैं 425 रुपया चल ला है हम 420 रुपया लगा हैं जब यह market 420 रुपया की करीब पहुंच जाएगा तो यह खरदा जाएगा तो इस तरीका से आप buy करते समय आसानी से लिमिट लगा सकते हैं अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजीगा अगर चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब कर दीजीगा फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में